नमस्कार किसान भाइयों this is doctor Charandeep Singh और मैं सबका स्वागत करता हूँ मेरे YouTube channel पे। आज मैं लेके आऊँ क्वेश्चन आंसर राउंड। जब से मैंने डेयरी की videos बनाना शुरू की है तो मेरे पास बहुत सारे अच्छे Dairy farmers हैं जिनके बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे थे। तो मैंने कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चंस लिए हैं, सात आठ क्वेश्चंस लिए हैं जो मेरे को लगा कि सबका एक कॉमन टॉपिक था, तो इन क्वेश्चंस को मैं जरूर एड्रेस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन आया मेरे पास कि डॉक्टर साहब पिछले साल हमारी गाय ने 35 किलो दूध दिया, लेकिन इस बार उसका दूध सिर्फ 15 किलो ही रह गया है। तो ये बहुत मेजर farmers का क्वेश्चन था कि पहले ब्यांत में गाय ने बड़ा अच्छा दूध दिया, लेकिन जब सेकंड ब्यांत आई, दूसरा वाला ब्यान आया, तो दूध बड़ा कम हो गया, राइट। तो इसका आंसर ये है कि मतलब आपके पास जो गाय या भैंस की नस्ल है वो अच्छी है, मतलब उसकी कैपेसिटी ज़रूर है, पैंतीस चालीस किलो दूध देने की कैपेसिटी ज़रूर है, लेकिन अब उसका दूध अगर कम हो गया तो ये हमारा कोई मैनेजमेंटल एरर है। सबसे पहले आपने चेक करना है कि आपका पशु ड्राई तो प्रॉपरली हुआ था, मतलब ब्याने के डेढ़ महीना पहले आपने दूध देना कंप्लीटली बंद कर दिया था कि नहीं किया था। सेकंड आपने चेक करना है कि आपने ड्राई पीरियड के दौरान अपने पशु को ट्रांजिशन फीड जो स्पेसिफिकली बन के आती है ट्रांजिशन फेज के लिए, आपने वो पशु को दी है कि नहीं दी है, क्योंकि उस केस में डी कैट को बैलेंस करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैंने I think कुछ videos बनाई भी है डी कैट के ऊपर, और ट्रांजिशन फीड का जो formulation है वो मैं ज़रूर आपके लिए मैंने तैयार कर लिया फार्मूला प्रॉपरली, जो सभी के लिए यूनिवर्सली आप एक्सेप्ट कर सकते हो। तो वो वाला फार्मूला मैं जल्द जल्द अपनी नेक्स्ट वीडियो पे लेके आऊँगा। लेकिन फॉर the timing आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आपने चेक करना है कि आपका पशु को ड्राई पीरियड का प्रॉपर टाइम मिला है। सेकंड आपने चेक करना है कि आपका पशु को ट्रांजिशन फीड आपने दी है, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपने ज़रूर चेक करनी है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि ड्राई मैटर कैसे कैलकुलेट करें पशु का। ड्राई मैटर I think काफ़ी farmers को इस बारे में अवेयर है, लेकिन फिर भी मैं सभी फार्मर को एड्रेस करने के लिए छोटे तौर से आपको बता देता हूँ। जैसे आप सपोज करो आपके पास भैंस है, मतलब भैंस है 600 किलो की भैंस है, 6 क्विंटल की भैंस है। हम मतलब अगर भैंस हो तो उसका 2% का बॉडी वेट लेते हैं, अगर गाय हो तो 2.5% लेते हैं। अब अगर भैंस है तो हमने क्या करना है, 2% उसका बॉडी वेट लेना है। 2% मतलब two upon hundred into six hundred कर दिया, जितना उसका वेट था 600 कर दिया, तो क्या बन के आया हमारे पास 12 आ गया। और लेटस से हम सोचते हैं कि उस भैंस का दूध है 12 किलो, तो दूध का जितना दूध आ रहा है उसको हमने 1/3 कर देना है, वन बाई थ्री इंटू बारह कर दिया, वो कितना बन के आया, 4 आया। 12 हमारे पास कहाँ से आ गया, उसके वेट से, 4 हमारे पास आ गया दूध से, मतलब 16% उसका ड्राई मैटर है। अब हम इसको कैसे पूरा करेंगे कंसंट्रेट रफेज से, ये अलग से एक टॉपिक हो जाएगा। अगर आपकी रिक्वेस्ट होगी तो ये भी मैं आपको बताऊंगा कि किस कैसे कैसे आप अपने पशु का ड्राई मैटर पूरा कर सकते हो, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास आया कि लेमनस बड़ी आ रही है, पिछली टांगों से पशु को बड़ी दिक्कत आ रही है। लेमनस खास करके जो ये वाला मौसम आ रहा है ना, ये इसमें काफ़ी कॉमन होती है। पिग फार्मिंग में मैंने देखा था कि लेमनस के काफ़ी क्वेश्चंस थे, तो मैंने उसके लिए स्पेसिफिकली एक वीडियो भी बनाई थी, उस पर काफ़ी farmers की क्वेरी सॉल्व हो गई थी। तो डेयरी में भी एज it is ही वो एप्लीकेबल होगा। तो जो मेरे Dairy farmers हैं वो लेमनस वाली जो वीडियो है ना मेरी पिग फार्मिंग पे, वो चेकआउट कर सकते हो। लेकिन फिर भी आपकी कोई क्वेरी रह जाएगी तो अलग से हम जो लंगड़ापन लेमनस की दिक्कत आ रही है पशुओं में, तो उसको हम अलग से डेयरी में डिस्कस कर लेंगे, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, Dairy Farming में हम कौन सी गाय की फार्मिंग करें? अब ये अच्छा क्वेश्चन है, कई farmers ऐसे हैं जो चाहते हैं कि हम अपना डेयरी फार्म शुरू करें, लेकिन वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हम कौन सी गाय से या कौन सी भैंस से अपना शुरू करें। गाय के केस में आपको मैं बताऊंगा कि आपकी प्रायोरिटी क्या है। अब अगर जैसे मतलब प्रायोरिटी तो यही हो गया, I think profitability लेनी है कि दूध ज़्यादा हो, तो दूध ज़्यादा के सिस्टम से मैं आपको ये बोलूँगा कि आपको एचएफ को लेके चलना चाहिए। मतलब I know कि ये मतलब एक अब्रॉड की ब्रीड है, लेकिन इसको मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, सिंपली आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप एचएफ की फार्मिंग करोगे तो आप दूध बड़ा ले पाओगे। लेकिन इसमें सबसे दिक्कत की बात आ जाती है कि एचएफ के केस में दूध में फैट बड़ी कम आ जाती है, जब नॉर्मली जब ये सीज़न आएगा बरसीम लूसन का, राइट। तो फैट कम आने की वजह से क्या होता है कि उतना दूध का भाव नहीं लग पाता जितना लगना चाहिए। तो इस हिसाब से मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपने 10 गायों का फार्म डालना है ना, तो आप उसमें क्या करो, 6 रखो अपनी एचएफ नस्ल की गाय और 4 रखो हमारी देसी गाय, क्योंकि जो देसी गाय हमारी होगी, गिर साहिवाल होगी, इनके दूध में इतना अच्छा फैट मिलेगा कि अगर आप एचएफ और इन देसी गायों का दूध मिक्स करोगे तो जो ओवरऑल आपका फैट परसेंटेज निकल आएगा वो बड़ा बेहतर निकल के आएगा, तो आपको रेट भी अच्छा मिलेगा। तो आपने ज़रूर ये याद रखना, ज़रूर एचएफ जो है दूध अच्छा देगी, लेकिन S N F content, fat content इतना बेहतर नहीं दे पाएगी। तो इसलिए आपको अपने फार्म में साथ में देसी गायों को भी साथ रखना होगा। और अलग से अगर मैं बोलूँ तो आजकल जैसे चल रहा है कि ए टू मिल्क की बड़ी मांग हो रही है, राइट। ए टू मिल्क से जो दूध निकल के आ रहा है और जो पनीर निकल के आ रहा है या फिर घी निकल के आ रहा है, इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है और इसका काफ़ी रेट लग रहा है। और अगर मैंने, अगर कोई फार्मर चाहता है कि हमने कम्प्लीटली ए टू फार्म के हिसाब से चलाना है, तो फिर आप कम्प्लीटली देसी गाय से ही, जैसे साहीवाल होगी, गिर होगी, इस हिसाब से अपना फार्मिंग करें। बहुत सारे अच्छे farmers हैं जो सिर्फ अपनी देसी गाय से ही लेके कर रहे हैं। और मैं खुद भी चाहता हूँ कि हमारी जो देसी गाय हैं इनकी प्रमोशन ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ प्रमोट, प्रमोशन के लिए नहीं है कि हमारी देश की गायें हैं, इसलिए क्योंकि इनका मेडिसिनल भी बहुत वैल्यू है और जो कंटेंट, जो न्यूट्रिशन वैल्यू हमारी देसी गाय की है, इंडिया की देसी गाय की है, वो किसी और गाय की है ही नहीं, राइट। तो इसलिए आप अपने फार्म में देसी गाय को जरूर रखो, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए वन और ए टू मिल्क का, वो उससे रिलेटेबल ही क्वेश्चन था कि ए वन और ए टू मिल्क में क्या डिफरेंस है। तो ये एक प्रोटीन की मात्रा होती है कि ए वन में और ए टू में, ए वन में कैसीन ए वन होता है और ए टू में कैसीन ए टू होता है। मैं सोचा था मैंने इसमें वीडियो बनाऊँ, लेकिन ऑलरेडी YouTube पे अच्छे videos हैं इस पर, तो मैंने सोचा क्यों मैं बनाऊँ इस पर, क्योंकि नॉर्मली अच्छी जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने दी है वो करेक्ट ही है, तो आप उन videos को चेक कर सकते हो। लेकिन फिर भी कोई क्वेश्चन है तो मैं तो बैठा ही हूँ आपके सभी के लिए, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर साहब मैस्टाइटिस हो गई है हमारे फार्म में, लेकिन अब जाने का नाम ही नहीं ले रही। अब मैंने काफ़ी farmers देखे हैं जो मतलब कह रहे हैं हमारा सभी मैनेजमेंट भी अच्छी है, लेकिन फिर भी हमारे फार्म में जो थनैला का जो समस्या है, मैस्टाइटिस की समस्या है, वो जा ही नहीं रही है। तो ये मैंने देखा है कि इस केस में आपको क्या करना चाहिए, अपने जो मिल्क का जो टेस्ट है ना, वो टेस्टिंग करवानी चाहिए मिल्क की।
और जब मिल्क की टेस्टिंग करवाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा बैक्टीरिया है जिसकी वजह से मैस्टाइटिस हो रही है, राइट। अगर आपको उस टेस्ट से मतलब नॉर्मली पता चल ही जाएगा कौन सा बैक्टीरिया है, तो जो उस बैक्टीरिया को जो एंटीबायोटिक मारेगा तो वो एंटीबायोटिक से आप सभी अपने फार्म की वैक्सीनेशन कर दो, राइट। ये सबसे आसान तरीका है। बहुत सारे फार्म से ये दिक्कत आ रही थी, तो आपने सिर्फ यही करना है, अपने दूध का सैंपल लेना है, किसी भी लेबोरेटरी से एनालिसिस करवा लें कि कौन सा बैक्टीरिया आ रहा है, और जो बैक्टीरिया होगा उससे रिलेटेड जो एंटीबायोटिक होगा उससे आप अपने फार्म का सारी का वैक्सीनेशन कर दो, तो इस हिसाब से आपकी चली जाएगी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है एफएमडी के इलाज के बारे में बताइए डॉक्टर साहब। तो एफएमडी के इलाज से जाने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि एफएमडी जो है फुट एंड माउथ डिजीज़, इसका जो कैंपेन चल रहा है, I think Punjab में ऑलरेडी ये कैंपेन चल रहा है, एफएमडी की वैक्सीनेशन सभी सरकारी हॉस्पिटल्स में आ गई है। तो आप अपने जो संबंधित जो नियर बाय आपका वेटनरी हॉस्पिटल है उससे आप अपने एफएमडी की वैक्सीन की मांग करें। नॉर्मली वो खुद ही वेटनरी इंस्पेक्टर्स आएंगे आपकी वैक्सीनेशन करने के लिए, अगर नहीं तो आप खुद भी हॉस्पिटल जाके पूछ सकते हो इसके बारे में। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो इसका है इसकी वैक्सीनेशन हो, क्योंकि एफएमडी एक वायरल डिजीज़ जो कॉज करती है, एप्थोवायरस की वजह से कॉज होता है। तो आपने क्या करना है, पहले तो वैक्सीनेशन इंश्योर करो कि आपके पशु को वैक्सीनेशन हो। अगर वैक्सीनेशन होगी होगी तो एफएमडी आपके फार्म में आएगी नहीं, लेकिन अगर आ गई तो फिर इसके लिए अलग से ट्रीटमेंट है, वो अगर किसी को चाहिए तो मैं ज़रूर आपको सेंड कर दूंगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरा चारा हमारे पास नहीं है लेकिन हम अपने पशु का ड्राई मैटर खुराक कैसे पूरी करें? ये नॉर्मली बहुत farmers का क्वेश्चन होता है, क्योंकि पंजाब जैसे स्टेट में तो चलो हरा चारा अच्छा होता है, लेकिन अलग से स्टेट जैसे राजस्थान होगी या और साउदर्न पार्ट पे हो गया, वहाँ पर हरा चारा होता ही नहीं है। तो कैसे हम हरा चारा, कैसे हम ड्राई मैटर पूरा करें? तो इसका आंसर सिंपल से यही है कि फिर हमें अल्टीमेटली फार्मर अपने पशु का ड्राई मैटर तो पूरा करना ही है, तो फिर हम कंसनट्रेट से ही पूरा करेंगे, राइट। अब हरा तो है नहीं, तो अगर हरा नहीं है तो इसका एक मैं आपको इलाज बता सकता हूँ, एक वे आउट बता सकता हूँ कि आप साइलेज, जो अचार मिलता है ना पशुओं के लिए, जो साइलेज मिलता है वो हर एक जगह पे फैसिलिटी है कि आप कहीं से भी इंपोर्ट करवा सकते हो। हमारे अ, मतलब इंडिया में अलग अलग शहरों में बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग वो प्लांट्स लग गए हैं, तो आप अपने फार्म के लिए साइलेज जरूर मंगवा सकते हो, जिससे आप अपने पशु का ड्राई मैटर पूरा कर सकते हो, राइट। अगर नहीं तो फिर कंसनट्रेट तो करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर साहब, Dairy Farming में और पिग फार्मिंग में कौन सा फार्मिंग बेहतर है? अब ये क्वेश्चन काफ़ी रेलेवेंट था क्योंकि मेरी मोस्टली videos pig farming और Dairy Farming में है। तो I think इन दोनों का ना कुछ ऐसा ज़्यादा कंपैरिजन मैं आपको बता नहीं सकता, क्योंकि Dairy Farming की अपनी एक इंपॉर्टेंस है कि Dairy Farming में हम दूध से प्रॉफिटेबिलिटी ले रहे हैं, और जैसे हम देख रहे हैं कि दूध की पैदावार सिंथेटिक मिल्क की, I think I would say synthetic milk बहुत ज़्यादा बन रहा है, जिसकी वजह से बहुत सारी जो मिल्क बॉर्न डिजीज़ हैं बहुत ज़्यादा कॉमन हो रही हैं। तो जितना ऑथेंटिक मिल्क प्रोडक्शन होगी, जिसकी बहुत ज़रूरत है, है ना, तो वो आपके लिए काफ़ी प्रॉफिटेबिलिटी ला सकता है, राइट। जैसे ए टू का कंसेप्ट भी आपको मैंने बताया कि इससे भी आप बहुत प्रॉफिटेबिलिटी बना सकते हो। और इसमें I think इतना जो इन्वेस्टमेंट है पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन पिग फार्मिंग में वहाँ क्या है कि सेवेंटी एटी परसेंट तो आपकी इन्वेस्टमेंट फीड में ही लग जाएगी, राइट। आपको फीड काफ़ी मतलब जो मेन जो खर्चा निकल के आएगा फार्म का, लेकिन अगर वो आप कंपनसेट कर पा रहे हो तो आप अच्छे यॉर्कशायर लेके वो फार्मिंग आपके लिए बेहतर रह सकती है। दोनों ही प्रॉफिटेबिलिटी पे है। मैं आपको बोलूँगा कि आपका इंटरेस्ट किस लाइन पे है, आप उस पर फार्मिंग अपनी जरूर करो, राइट। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस जो मेरे को लगा सभी से रेलेवेंट हो गए और जिनकी काफ़ी डिमांड थी कि हम इनके आंसर्स दें। और नेक्स्ट हम फिर लेके आएंगे कुछ क्वेश्चन आंसर राउंड। और फिलहाल के लिए आप मेरे चैनल पे जाके और मेरी mail ID doctor W at the rate Gmail dot com या मेरी Instagram handle doctor underscore Charandeep पे जाकर मेल और टेक्स्ट कर सकते हो अगर किसी भी प्रकार का कोई डिस्कशन वगैरह आपको करनी हो तो। इसी की तरह मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then नमस्कार।